जय हिंद साथियों, मैं UMESH HIRAM टीचिंग के लिए TGT, PGT, GIC lecturer, LT, assistant professor, UGC NET एवं जेआरएफ के लिए भूगोल की बेहतरीन क्लासेस अब मैं लेकर आ रहा हूं आपके अपने Exam तरकश यूट्यूब चैनल पर। तो आज ही सब्सक्राइब करें और अधिक जानकारी के लिए दिए गए नंबर पर संपर्क करें।
दोस्तों नमस्कार, मैं UMESH HIRAM Exam तरकश के ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत करता हूं। एक बार सभी मेरे भाई कमेंट करेंगे, आपको मेरी आवाज़ सुनाई दे रही है, सब कुछ दिखाई दे रहा है। इसके बाद हम लोग इस बेहतरीन practiceset को प्रारंभ करें। आज हम लोगों का KVS PGT के लिए अंतिम प्रैक्टिस है, क्योंकि कल आप लोगों का पीजीटी geography का Exam है, तो उसको देखते हुए मैं बहुत ना टफ ना ही बहुत आसान एनसीईआरटी बेस पे मैं प्रश्नों को लेके आया हूं, 30 महत्वपूर्ण प्रश्नों को। तो ध्यान से गंभीरता से प्रत्येक प्रश्नों को आप लोग लेंगे और एक बार आप लोग कमेंट करेंगे आपको मेरी आवाज सुनाई दे रही है, सब कुछ दिखाई दे रहा है। फिर हम लोग इस सेशन को कंटिन्यू करें। गणेश चौरसिया जी, पूजा जी, अभिमान जी, एकता यादव, निधि सिंह, अ, जी का है, अरुण पटेल हैं, सभी लोगों का मैं एक तरफ से कमेंट देख रहा हूं। एक तरफ से सभी लोगों का शंकर लाल, भीमपुत्र, सरोज जी हैं, प्रदीप कुमार जी हैं, जय हिंद हैं, एसपी यादव जी हैं, नन्ही परी हैं, एकता यादव, बिरसा मुंडा की धरती से अभय कुमार, रीमा पांडे, जया पांडे, विकास पात्र, सभी लोगों का एक तरफ से कमेंट आना शुरू हो गया। आइए हम लोग पहले प्रश्न की तरफ चलते हैं और पहला प्रश्न आप लोग ध्यान से देखेंगे और पहले प्रश्न के लिए आंसर करेंगे आप लोग। पहले नंबर के प्रश्न में आप लोगों के सामने लिखा गया है कि शुष्क प्रदेश में अर्धचंद्राकार निक्षेप वाली स्थलाकृति को कहते हैं, इर्ग कहते हैं, लोयस कहते हैं, बरखान कहते हैं या फिर सीफ कहते हैं। कमेंट करें इस प्रश्न के लिए, पहले प्रश्न के लिए प्रमोद जी, अरुण जी, शंकरलाल, अ, अ, प्रमोद गुप्ता, सभी लोग कमेंट करें। नीतू जी हैं, लोकेंद्र जी, मिश्रा जी, शंकरलाल, सभी लोग एक बार कमेंट करें। निधि सिंह जी, सभी लोग कमेंट करिए। कपिल राज चौहान, एक बार इस प्रश्न के लिए सी आना आप लोगों का शुरू हो गया कि शुष्क प्रदेशों में जो अर्धचंद्राकार निक्षेप वाली स्थलाकृति होती है उसे आप लोग किस नाम से जानते हैं। देखने सीप भी बनता है, लेकिन सीप एक दूसरे से जुड़ के बनते और यहीं पर आप लोगों को कॉरिडोर भी मिलता, लेकिन यहाँ के हिसाब से जो आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बरखान। आप लोग देखें कि जो बरखान की आकृति होती कुछ इस तरह से आकृति आप लोगों को बरखान की मिलती है।
इस तरह से आप लोगों को बरखान की आकृति देखने को मिलती है। तो ये आप लोगों का बरखान होता और राइट आंसर एक नंबर के लिए आप लोगों का क्या हो जाएगा, बरखान करेक्ट आंसर हो जाएगा। और मैक्सिमम मेरे भाई एक तरफ से बरखान दे भी रहे हैं। चलिए आगे चलते प्रश्न नंबर दो के तरफ, ध्यान से देख के उत्तर करें। लिखा गया है कि संगमरमर परिवर्तित होता है बलुआ पत्थर का, शैल का, ग्रेनाइट का या फिर चूना पत्थर का। संगमरमर किससे बनता है, आप लोग कमेंट करें। संगमरमर बोले तो मार्बल किससे बनता है? अगर बलुआ पत्थर से हम लोग देखें तो आप लोगों को मिलेगा क्वार्ट्जाइट। ध्यान से देखिएगा, चट्टान में आप लोगों को पढ़ा चुका हूं, क्वार्ट्ज और क्वार्ट्जाइट में अंतर होता है। क्वार्ट्ज एक कठोर पदार्थ होता है, जबकि क्वार्ट्जाइट को देखा जाए तो ये बलुआ पत्थर से बनता है। शैल से बनता है स्लेट, स्लेट, और ग्रेनाइट से क्या बनता है, तो बेसाल्ट से सिस्ट बनता है और ग्रेनाइट से नीस बनता है, आप लोगों को पता होगा। और चूना पत्थर से क्या बनेगा, संगमरमर बनेगा। तो राइट आंसर यहाँ पर दूसरे नंबर के लिए डी, और मैक्सिमम मेरे भाई एक तरफ से डी कर भी रहे हैं इस प्रश्न का उत्तर। दूसरे नंबर के लिए राइट आंसर आप लोगों का क्या हो जाएगा, दूसरे नंबर के लिए राइट आंसर आप लोगों का चूना पत्थर। ध्यान रखेंगे कि संगमरमर चूना पत्थर से, चाक से, डोलोमाइट से, इतने से बनेगा, जबकि ग्रेनाइट से नीस, शैल से स्लेट, बलुआ पत्थर से क्वार्ट्जाइट निर्मित होता है, कोयला से ग्रेफाइट निर्मित होता है, बेसाल्ट से सिस्ट निर्मित होता है। सब आप लोग एक तरफ से देख लीजिएगा जरूर, चट्टानों से प्रश्न पूछे जाने की प्रबल संभावना रहती है। आगे चले हम लोग प्रश्न नंबर तीन के तरफ, ध्यान से देख के उत्तर करें। लिखा गया है कि ब्लैक फॉरेस्ट एक उदाहरण है मोड़दार पर्वत का, गुंबदाकार ब्लैक पर्वत का, ज्वालामुखी पर्वत का या फिर अवशिष्ट पर्वत का। जो ब्लैक फॉरेस्ट है ये किसका उदाहरण है, आप लोगों से प्रश्न पूछा जा रहा है। ध्यान रखेंगे आप लोग, यहां पर आपको चार आकृतियों को एक साथ समझना पड़ेगा, चार को एक साथ समझना पड़ेगा और चारों को मैं यहां पर बताता हूं। ये वाला जो भाग है इसमें एक भाग ऊपर की तरफ, सॉरी इसमें एक भाग नीचे आता, इसमें दो भाग ऊपर जाता, इसमें दो भाग नीचे आता, इसमें एक भाग ऊपर जाता। इस वाले को आर आर एच ओ बी और एच कहते हैं, आर आर बी एच। इसे आप लोग रिफ्ट कहते हैं। रिफ्ट में बीच वाला भाग नीचे धंसता, रैंप में दो भाग ऊपर की तरफ उठता, ब्लॉक माउंटेन में दो भाग नीचे की तरफ उठता, बीच वाला भाग यथास्थित रहता। और हार्ड्स में हम लोग देखें कि एक भाग ऊपर उठ जाता, दोनों भाग यथास्थित रहते हैं। और यहां पर हम लोग देखें कि जो ब्लैक फॉरेस्ट है ये इसी ब्लॉक माउंटेन का उदाहरण है, ब्लॉक पर्वत का उदाहरण है। इस आधार पर राइट आंसर आप लोगों का क्या हो जाएगा, ब्लॉक माउंटेन। ये जो ब्लैक फॉरेस्ट पर्वत है जिसे आप लोग काला जंगल भी कहते हैं, ध्यान रखेंगे।
जिसे आप लोग काला जंगल कहते हैं, ये आप लोगों को राइन नदी के तट पर मिलेगा, राइन नदी के तट पर मिलेगा। स्पेशली किस देश में है? ये जर्मनी देश में पड़ेगा, ध्यान रखेंगे। और राइट आंसर यहां पर आप लोगों का क्या हो जाएगा? बी। मोड़दार पर्वतों के अंतर्गत आप विश्व के सबसे प्राचीन मोड़दार वलित पर्वत के रूप में अरावली को देख सकते हैं, सबसे प्राचीन। और नवीनतम में कई आप देख सकते हैं, जैसे आप लोग राकी को ले लें, जैसे आप लोग एंडीज को ले लें, एटलस को ले लें, सबसे नवीनतम में हिमालय पर्वत को ले लें, ये सब मोड़दार के हैं। ज्वालामुखी पर्वतों में जो ज्वालामुखी उद्गार से निर्मित हुआ है, जितने भी ज्वालामुखी पर्वत, वो सब ज्वालामुखी पर्वत के अंतर्गत आएंगे। जैसे मैक्सिमम टाइम जो हमसे प्रश्न पूछा जाता है वो जो तंजानिया देश है उसमें किलिमंजारो जो पर्वत है वो है, क्योंकि किलिमंजारो पूरे अफ्रीका महाद्वीप का सबसे उच्चतम बिंदु है, इसलिए किलिमंजारो मैक्सिमम टाइम प्रश्न बनता है। अवशिष्ट पर्वत ऐसे पर्वत होते हैं जो वर्तमान में अपने विकास को खो चुके हैं और धीरे-धीरे वो मृत पर्वत के रूप में धीरे-धीरे धीरे-धीरे उनका अपक्षय ही हो रहा है। ऐसे पर्वतों को आप लोग अवशिष्ट पर्वत के अंतर्गत रखते हैं। राइट आंसर तीन नंबर के लिए बी करेक्ट आंसर है। चलिए आगे चलते प्रश्न नंबर चार, ध्यान से देख के उत्तर करेंगे। अधोलिखित में से कौन सा वर्ग क्षरण के कारण उत्पन्न हुआ है? क्षरण बोले तो अपरदन। अपरदनात्मक स्थलाकृति कौन सी है? यू आकार की घाटी, बेंटीफैक्ट या कंदराएं, एस्कर, फियोर्ड या फिर आउटवास मैदान, सर्क भी आकार की घाटी या फिर प्राकृतिक तटबंध, ड्रमलिन, हिमोड या फिर अरेत। कमेंट करें कौन सा इसमें से अपरदनात्मक स्थलाकृति है। एस्कर लिखा गया है, फियोर्ड लिखा गया, आउटवास मैदान, फियोर्ड अपरदनात्मक, आउटवास मैदान, एस्कर होगा नहीं, सर्क होगा लेकिन वी आकार की घाटी होगी, प्राकृतिक तटबंध आ गया, कट गया। ड्रमलिन, हिमोड ऐसे ही आ जाएगा, ड्रमलिन भी आपका कट जाएगा। यहां पर चार नंबर के लिए राइट आंसर यू आकार की घाटी, बेंटीफैक्ट और कंदराएं हो जाती है। बेंटीफैक्ट आप लोग देखेंगे जो छत्रक शिला मशरूम राख है, तो यहां पर राइट आंसर आप लोगों का डी आ रहा है मैक्सिमम मेरे भाइयों का, जो बिल्कुल गलत है। हिमोड आपको बताया गया है निक्षेपात्मक होता है हिमोड, और यहां पर राइट आंसर आप लोगों का ए हो जाएगा। डी वालों की संख्या बहुत ज्यादा हो गई थी। चार नंबर के लिए राइट आंसर आप लोगों का क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा, तो यहां पर राइट आंसर ए करेंगे। चलिए आगे चलते पांच नंबर में ध्यान से देखेंगे। लिखा गया कि निलंबित निक्षेप, निलंबी निक्षेप तथा आरोही निक्षेप स्थलाकृतियां बनती है हिमानी द्वारा, भूमिगत जल द्वारा, पवन द्वारा या फिर नदी द्वारा। प्रश्न पांच के लिए आप लोग कमेंट करें, मैं देखूं कि आप लोग क्या उत्तर देते हैं। पांच नंबर के लिए अशोक जी, सुग्रीव, पूजा जी हैं, प्रिया सिंह हैं, शिवानी पांडे, दिलदार, लक्ष्मी जी, सुमन जी, पल्लवी, सुधांशु गुप्ता, सुमित्रा जी हैं, अजय कुमार हैं, अशोक कुमार।
विक्टोरिया, चलिए प्रतिभा सिंह, सभी लोग कमेंट करिए प्रश्न नंबर पांच के लिए। संदीप महतो पांच के लिए सबसे पहले ए दे रहे हैं हिमानी द्वारा, और कुछ लोगों का बी, कुछ लोगों का ए। ए वालों की संख्या बहुत ही ज्यादा है। निलंबित निक्षेप तथा आरोही निक्षेप स्थलाकृतियां बनती हैं। यहां पर निक्षेप लिखा गया, घाटी नहीं लिखा गया है। निक्षेप, निलंबित निक्षेप और आ, आरोही निक्षेप, स्टेलेक्टाइट, स्टेलेगमाइट याद आ रहा है आप लोगों को? स्टेलेक्टाइट और स्टेलेगमाइट याद आ रहा है कुछ? और ये आपके भूमिगत जल द्वारा बनाए जाते हैं, कांस्य स्थलाकृतियों में बनाया जाता है। तो राइट आंसर आप लोगों का क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। निलंबित निक्षेप मतलब लटकने वाली निक्षेप जो होता है ऊपर से नीचे की तरफ, पढ़ाया हूं। और यही निक्षेप जो चूना वाला भाग होता है, इस भाग में यहां पर अगर इस तरह से इनका जमाव हो जाता है तो इसी को आप लोग आरोही निक्षेप कहते हैं या स्टेलेगमाइट कहते हैं। लटकने वाले को स्टेलेक्टाइट कहते हैं। इस आधार पर राइट आंसर आप लोगों का पांच नंबर पे क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। शब्दों को ध्यान से देखेंगे, अगर समझ में नहीं आएगा तो इंग्लिश वर्जन जो रहेगा जरूर एक बार आप लोग देख लीजिएगा। राइट आंसर आप लोगों का पांच नंबर के लिए बी हो जाएगा। चलिए छह नंबर आसान प्रश्न है, ध्यान से देख के उत्तर करेंगे। डोलड्रम स्थित है पांच अंश दक्षिण से पांच अंश दक्षिण अक्षांश के बीच, दस अंश दक्षिण से दस अंश दक्षिण अक्षांश के बीच, दस अंश उत्तर से दस अंश दक्षिण के बीच में, और पांच अंश उत्तर से पांच अंश दक्षिण अक्षांश के बीच। डोलड्रम जिसे हम लोग शांत मेखला भी कहते हैं, साइलेंट बेल्ट, शांत मेखला भी कहते हैं। इस शांत मेखला में फ्लोन के अनुसार, फ्लोन के अनुसार देखा जाए तो मंद गति से पछुआ पवन चलती है। मंद गति से पछुआ पवन इस शांत मेखला या डोलड्रम भाग में चलती है। और डोलड्रम का जो विस्तार होता है वो दोनों गोलार्धों में पांच अंश उत्तर से पांच अंश दक्षिण के बीच में पाया जाता है। मैं आप लोगों को बता चुका हूं। और कुछ लोगों को छोड़ दिया जाए तो मैक्सिमम मेरे भाई सही कर, कहां से ए करने लगे आप लोग, थोड़ा सा ध्यान दें। दक्षिण दक्षिण लिखा गया है, दक्षिण दक्षिण, बस दक्षिण दक्षिण थोड़े नहीं होता। मैं आप लोगों को बताया हूं ना कि पृथ्वी बना लीजिएगा। और यहां से पांच अंश उत्तर और पांच अंश दक्षिण के बीच वाला जो भाग होता है इसको कहा जाता है। तो दोनों गोलार्धों में इसका विस्तार होता है। इस आधार पर यहां पर पांच अंश उत्तर से पांच अंश दक्षिण अक्षांश के बीच होगा। छह नंबर के लिए डी होगा ना आप लोगों का उत्तर। छह नंबर के लिए क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। आप लोग जल्दीबाजी में दक्षिण दक्षिण ध्यान नहीं दे रहे हैं। यहां पर उत्तर होना चाहिए, एक दक्षिण होना चाहिए तो एक उत्तर होना चाहिए। और इस आधार पे छह नंबर के लिए राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन आप लोग करेक्ट कर लेंगे, ध्यान रखेंगे। चलिए आगे चलते प्रश्न नंबर सात के तरफ।
सात नंबर देखिए, अधोलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? सिराको गर्म शुष्क पवन है, खमसीन शीतल पवन है, मिस्टल अति शीतल पवन है, फॉन गर्म पवन है। अधोलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है आप लोगों से पूछा गया है, स्थानीय पवन या लोकल विंड्स के लिए। चलिए छह नंबर के लिए डी होगा, बिल्कुल डी होगा छह नंबर के लिए। चलिए ध्यान से आप लोग देखिए, फिर इसके बाद उत्तर करिए, नहीं तो गलत हो जाएगा। सीधा उत्तर दक्षिण अगर आप लोग माइंड नहीं करेंगे, मेन खेल तो उत्तर दक्षिण का ही है, और उत्तर दक्षिण नहीं करेंगे तो फिर कैसे काम हो पाएगा। अनम खान जी सेवन के लिए बी कर रहे हैं, कई लोगों का यहाँ पर बी आ रहा है खमसीन के लिए। फिर खमसीन कहाँ पर चलती है और कैसी पवन है, बिल्कुल सही है। और खमसीन को देखा जाए तो अति शुष्क पवन है, ये शुष्क पवन है। ये पवन चलती कहाँ पर है, जो शुष्क पवन आप लोगों को दिख रही है तो ये मिस्र में चलती है। इस आधार पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो सात नंबर के लिए बी हो जाएगा। सात नंबर के लिए राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन आप लोग कर लीजिएगा, जिसमें नीतम यादव जी, पल्लवी, विकास जी, सुमन जी, सभी लोगों का एक तरफ से राइट आंसर आ रहा है। यहाँ पर करेक्ट आंसर आप लोग कर देंगे, करेक्ट आंसर आप लोग देंगे क्या, बी करेंगे सात नंबर के लिए। चलिए आगे चलते नेक्स्ट प्रश्न की ओर, प्रश्न नंबर आठ की तरफ। बिली बिली उष्ण चक्रवात है जो आते हैं, बिली बिली उष्ण चक्रवात है जो आते हैं चीन सागर में, कैरेबियन सागर में, उत्तर पश्चिम ऑस्ट्रेलिया के तट पर या फिर मैक्सिको की खाड़ी में। बिली बिली उष्ण चक्रवात हैं, ये कहां पर आते हैं, ध्यान रखेंगे। जो चक्रवात होते हैं उसे सामान्यतः दो भागों में हम लोग बांटते हैं, एक उष्ण चक्रवात, दूसरा शीतोष्ण चक्रवात। जो उष्ण चक्रवात होते हैं वो सामान्यतः आठ अंश से अट्ठाईस अंश के बीच में दोनों गोलार्धों में पाए जाते हैं, और जो शीतोष्ण प्रकार के चक्रवात होते हैं वो पैंतीस से लेकर पैंसठ के बीच में पाए जाते हैं दोनों गोलार्धों में। जिसमें जो शीतोष्ण प्रकार का चक्रवात है उसके बारे में नॉर्वे के जो मौसमविद हैं वो इसके बारे में बताते हैं, जिसमें बर्कनीज बहुत उल्लेखनीय है। इसके बाद हम लोग देखें कि जो उष्ण प्रकार के चक्रवात है उसके अंतर्गत कई चक्रवातों को हम लोग शामिल करते हैं, जिसमें चीन के अंतर्गत हम लोग चीन के जो अंतर्गत चक्रवात आते हैं उसे टाइफून, चीन और जापान में टाइफून, और कैरेबियन सागर में हम लोग देखें कैरेबियन सागर या वेस्ट इंडीज में हरिकेन आता है, हरिकेन, और हरिकेन को नापने और बताने के लिए साफिर सिम्पसन मापक का उपयोग करते हैं। और उत्तरी पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया के तटों पर आप लोग बिली बिलीज को देखते हैं, जबकि मैक्सिको की खाड़ी के पास आप टार्नेडो को देखते हैं, और टार्नेडो फुर्जा स्केल पर मापा जाता है। राइट आंसर आठ नंबर के लिए सी ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। साफिर सिम्पसन और आ, जो आप लोगों का ये फुर्जा स्केल है, इन दोनों को भी ध्यान से आप लोग देख लीजिएगा। और यहाँ पर राइट आंसर आप लोगों का उत्तरी पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा। बिलीज बिलीज ध्यान से देख के उत्तर कर लीजिएगा आप लोग। आठ नंबर के लिए राइट आंसर आप लोगों का सी हो जाएगा। आइए नेक्स्ट पे चलते प्रश्न नंबर नाइन पे, ध्यान से देखेंगे आप लोग। लिखा गया है कि अधोलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है। सेमांग कह रहा है कि मलेशिया में है, आ, कह रहा है कि किकी यू केनिया में है, मसाई दक्षिण अफ्रीका में है और किर्गिज मध्य एशिया में। कमेंट करके आप लोग उत्तर दीजिएगा कि अधोलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है। नाइन नंबर के लिए आप लोग आंसर दीजिएगा।
नाइन नंबर के लिए मैं देखना चाह रहा हूं कि आप लोग क्या उत्तर करते हैं। नौ नंबर के लिए, नौ नंबर के लिए उत्तर करें किट्टू सिंह राजपूत, सुग्रीव जी, लोकेंद्र जी। नाइन नंबर के लिए लोकेंद्र का सबसे पहले सी आ रहा है कि मसाई। संदीप महतो जी का नाइन के लिए बी आ रहा है, कुछ लोगों का बी, कुछ लोगों का सी आ रहा है। यहां पर ध्यान रखेंगे मसाई बिल्कुल सही है कि मसाई मैं आप लोगों को बताया हूं, स्पेशली ये केन्या या कीनिया में निवास करते हैं जो मसाई जनजाति। मसाई जनजाति की लोग की प्रमुख जो विशेषता है ये ताजे ताजे दूध में ताजा ताजा रक्त मिला के पीते हैं। अपने किसी आगंतुक के पास जाते या कोई इनके पास आता है, जब खुशी जाहिर करते तो एक दूसरे के ऊपर थूक के खुशी जाहिर करते हैं। जो मसाई जनजाति है जो केन्या में निवास करती है। और राइट आंसर आप लोगों का सी। और इनके घरों को क्राल के नाम से जाना जाता है, इनके आवास को क्राल कहा जाता है। ध्यान दें, प्रश्न भी बनता है। और राइट आंसर नाइन नंबर के लिए सी ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। नेक्स्ट टेन नंबर पे चलते हैं, ध्यान से देख के उत्तर करें। लिखा गया कि मानव भूगोल क्रियाशील मानव और अस्थायी पृथ्वी के परिवर्तनशील संबंधों का अध्ययन है। यह किसने कहा? तो लिखा गया है कि लेबोन ने कहा, हंटिंगटन ने कहा, सेम्पुल ने या फिर जीटी रेनर ने कहा। कमेंट करके बताएं कि मानव भूगोल क्रियाशील मानव और अस्थायी पृथ्वी के परिवर्तनशील संबंधों का अध्ययन है, यह कथन किसका है? टेन नंबर के लिए उत्तर दें आप लोग। फोन हैंग हो रहा है तो दूसरा फोन, फोन पापा से बोल के ले लीजिए। वंदना मिश्रा जी, आ, मिश्रा जी, गणेश चौरसिया जी, सभी लोग दस नंबर के लिए सी कर रहे हैं मैक्सिमम मेरे भाई, बिल्कुल सही भी है। ध्यान रखेंगे यह कथन किसका है, तो ईसी सैंपल का है, पूछा भी जाता है। और राइट आंसर कुमारी सैंपल, कुमारी सैंपल है कहाँ के, ध्यान रखिएगा आप लोग, ये यूएसए की हैं। बड़ी चर्चा है एनसीईआरटी में इनकी कुमारी सैंपल की। और ये शिष्या किसकी हैं, फ्रेडरिक रेटजेल के, और फ्रेडरिक रेटजेल जर्मनी के हैं। और ये नियतवाद के समर्थक हैं। इनकी बुक को भी आप लोग देख लीजिएगा, बुक से बहुत बार प्रश्न बना है इनके। चलिए प्रश्न नंबर ग्यारह पे आ जाइए। आसान प्रश्न है कि ऊनी बाल प्रमुख विशेषता है मंगोलाइड की, काकेसाइड की, एनु जन प्रजाति की या फिर निग्राइड की। ऊनी बाल, ऊनी बाल कहने का मतलब भेड़ की तरह घुंघराले बाल जो होते हैं उसे ऊनी बाल कहते हैं। भेड़ की तरह घुंघराले बाल। अब तो आप पकड़ ले जाएंगे। मंगोलाइड के बहुत लहरदार बाल होते, बिल्कुल स्ट्रेट बाल होते। जैसे चाइनीजों को देखे, ये मंगोल हैं, कोरिया वालों को देखिए कितने सुंदर सुंदर सीधे सीधे बाल इनके होते बिल्कुल। तो जो सीधे बाल होते स्टेट वो मंगोलाइड के होते हैं। कॉकेसाइड, कॉकेसाइड जो इसराइल वाली एरिया आप लोगों को टर्की इसराइल ये भाग मिलता है। कॉकेसाइड काफी लंबे लंबे श्वेत त्वचा वाले होते हैं, गोरे गोरे होते हैं और इनके भी बाल अच्छे लगते।
एनू जनजाति को देखा जाए जापान में, ये भी लगभग मंगोलाइट से ही रखते हैं संबंध, तो ये भी हो जाएगा। लेकिन निग्रीटो को देखें तो बेचारे खुद काले होते हैं और बिल्कुल घुडरे घुडरे लुटरी लुटरी बाल होते हैं इनके सिर पर, और इन्हीं को ऊनी बाल कहते हैं। ओठ मोटे मोटे होते, काले होते, लंबे कद के होते। राइट आंसर यहाँ पर आप लोगों का ग्यारह नंबर के लिए डी ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। और इस टाइप का प्रश्न आप लोगों से पूछे कोई तो बड़ा मजा पाते हैं। देखिए सब एक तरफ से कर रहे हैं कि निग्राइड लोग होते हैं, जो निग्राइड होते हैं उनके बाल जो होते हैं गुटरी गुटरी होते हैं, गुटरी गुटरी समझ रहे हैं ना। प्रश्न नंबर बारह के तरफ लिखा गया है कि पाम्बन द्वीप स्थित है भारत व श्रीलंका के बीच, जापान व कोरिया के बीच, यूके व फ्रांस के बीच, भारत व पाकिस्तान के बीच। पाम्बन द्वीप कहां पर है, कमेंट करना है आप लोगों को। आप लोगों को पता है कि आप लोगों के माता जी को एक बार रावणवा उठा ले गया था लंका, और फिर पुल बनाया गया था लंका तक जाने के लिए, और भगवान श्री राम पुल बन गया था तो विभीषण जी ने कहा कि भाई पुल को तोड़ दिया जाए, नहीं तो फिर हमारे पर कोई आक्रमण कर सकता है। तो राम भगवान ने तीर धनुष निकाला और मारा, पुल टूट गया, और टूट पुल जो टूटा उसी को धनुषकोणी के नाम से जानते हैं, और उसी के पास हम लोग देखेंगे पाम्बन द्वीप है, और इसी को राम सेतु का भाग मानते हैं, और मुस्लिम संप्रदाय के लोग इसी को आदम ब्रिज का भाग मानते हैं या आदम के पुल का भाग मानते हैं। तो ये भारत और श्रीलंका के बीच में है। बारह नंबर के लिए राइट आंसर आप लोगों का क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। बारह के लिए ए ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट, और मैक्सिमम मेरे भाई एक तरफ से बारह के लिए ए ऑप्शन दे रहे हैं। भारत और श्रीलंका के बीच पाम्बन द्वीप है, ध्यान रखिएगा। और भारत श्रीलंका के बीच में जो जलसंधि है, स्टेट है, पास है, उसे आप लोग पाक स्ट्रेट कहते हैं, पाक स्ट्रेट कहते हैं, ध्यान रखेंगे, पाक स्ट्रेट कहते हैं। और राइट आंसर यहां पर आप लोगों का भारत श्रीलंका मैक्सिमम मेरे भाइयों का एक तरफ से आ रहा है। चलिए प्रश्न नंबर तेरह के तरफ आ जाइए। लिखा गया कि हिमालय की तलहटी के जलोढ़ पंखों को कहा जाता है, खादर कहा जाता है, बांगर कहा जाता है, बैडलैंड कहा जाता है, या फिर भांवर कहा जाता है। तो हिमालय है, हिमालय के तलहटी के जलोढ़ पंखों को किस नाम से जाना जाता है, जो जलोढ़ पंख होते हैं। तो आप लोग देखें, मान लें कि ये अगर हम लोग हिमालय को बना दें यहां से, तो हिमालय से नदियां निकल के जब आती हैं, ये इन रीजन्स में जब पहुंचती तो यहां पर हम लोग देखें कि पहला एक मैदान विकसित होता, एक प्रदेश विकसित होता जिसे आप लोग भांवर प्रदेश कहते हैं। यहां पर नदियां विलुप्त हो जाती। फिर आप लोगों को तराई का मैदान, दलदली भूमि विकसित होती जिसे आप लोग तराई कहते हैं। और तराई के बाद नदियां विसर्पण करती, जहां पर प्रत्येक वर्ष बाढ़ आती उसे खादर, जहां पर कई वर्षों या प्राचीन संचित भूमियां होती उसे हम लोग बांगड़ के नाम से जानते हैं। और इस आधार पर जो आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा वो भांवर हो जाएगा, और इसी प्रदेश में नदियां विलुप्त हो जाती। राइट आंसर आप लोगों का क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। ध्यान रखेंगे, इसका ट्रिक होता है भात बा खा।
भात बाखा, भांवर, तराई, बांगड़ और खादर। राइट आंसर यहां पर आप लोगों का क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन करेक्ट होगा और मैक्सिमम मेरे भाई एक तरफ से डी दे भी रहे हैं। चलिए आगे चलते प्रश्न नंबर चौदह, फोर्टीन नंबर है, ध्यान से गंभीरता से लीजिएगा। सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? चिनाब है, रावी है, ब्यास है या फिर सतलज। कई बुक में ये गलत कर दिए हैं, ध्यान से आप लोग देख के या उत्तर करिएगा कि सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है। शायद आप लोगों को याद होगा, मैं बताया भी हूं कि अगर तिब्बत के पठार को आप लोग ले लें, यह है आपका तिब्बत का पठार, तिब्बत का पठार। यहां से दो प्रमुख नदियां निकल के आ रही हैं, एक इधर से एक इधर से। ये दोनों नदियां यहां पर आके मीठन कोट के पास मिल जाती हैं। इस नदी को आप लोग कहते हैं सिंधु और इसे आप लोग कहते हैं सतलज। सतलज। यहां से एक प्रमुख नदी निकलती है जिसे आप लोग कहते हैं चेनाब, जिसे चंद्रभागा के नाम से भी जाना जाता है हिमाचल प्रदेश में। ये नदी यहां पर आके इससे मिल जाती है। और इसकी सहायक नदियों को अगर हम लोग देखें तो ब्यास, ये झेलम है और इधर से आप लोग देख सकते हैं रावी। तो इस आधार पर अगर आप लोग देखें तो ये सिंधु है, ये आपका स है, ये झ है झेलम, स झ ना है, रावी र है और ब्यास है, ये सतलज है। इस आधार पर अगर देखा जाए तो सतलज सिंधु की सबसे बड़ी सहायक नदी है और राइट आंसर आप लोगों का क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। मैं आप लोगों को कराया भी हूं। सतलज ध्यान दीजिएगा, बहुत जगह पर पेपर सॉल्व कराया गया है और वहां पर चेनाब दे दिया गया है और चेनाब कुछ लोग आंसर भी मार रहे हैं। चेनाब मत करिएगा, सतलज करिएगा। और सतलज सिंधु दोनों पूर्वगामी नदियां हैं या पूर्ववर्ती नदियां हैं, जबकि इन दोनों नदियों को अगर देखा जाए तो हिमालय, बृहद हिमालय के ढालों का अनुसरण करती अनुवर्ती नदी होती। इन नदियों के अपेक्षा ये जो सतलज है और सिंधु बहुत पहले से उद्गमित होती है, इस आधार पर सतलज इसकी सिंधु की सबसे बड़ी सहायक नदी होगी और मीठन कोट के पास पाकिस्तान में मिलती है। तो समझ जाइएगा आप लोग, इसका जो आप लोगों का उत्तर से दक्षिण क्रम होता, सजना रबतल इसका ट्रिक भी होता, स से सिंधु, झ से झेलम, ना से चेनाब, र से रावी, ब से ब्यास और सतलज से सतलज होता, स से तल से त, सतलज होता है। तो सिंधु, सतलज, सजना, रबतल ये आपका ट्रिक हो जाता। आगे चलते नेक्स्ट पंद्रह नंबर के तरफ, ध्यान से देखेंगे और उत्तर करेंगे। इससे पहले आप लोग पंद्रह नंबर का प्रश्न आप लोगों के सामने आ गया है और यहां तक पहुंचते पहुंचते आप लोगों के लिए एक जिम्मेदारी दी जाती है। वो जिम्मेदारी होती है कि अगर अपने इस भाई को कुछ प्यार देना चाहते, अंगूठा दान कर दीजिए और पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए और ग्रुप कुछ बना रखे होंगे तो कोई संकोच करने की जरूरत नहीं है। एक बार अपने इस गुरु के कहने की वजह से उस ग्रुप में अपने इस सेशन को शेयर कर दीजिए, डाल दीजिए। तो सेशन को आप लोग शेयर कर दीजिए। और प्रश्न क्या लिखा गया है, निम्नांकित में से कौन सा कथन सही है?
निम्नांकित में से कौन सा कथन सही है? लिखा गया है कि सुरमा घाटी में चाय की खेती, चाय की विस्तृत खेती होती है। दंडकारण्य में कहवा विस्तृत रूप से उगाया जाता है। गंगा के निचले मैदान में कपास के विस्तृत रूप से आ, कपास विस्तृत रूप से उगाया जाता है। पश्चिम बंगाल में तम, तंबाकू विस्तृत रूप से पैदा किया जाता है। कमेंट करें आप लोग इस प्रश्न के लिए कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। सुरमा, सुरमा को ही आप लोग बराक नदी कहते हैं। सुरमा या बराक नदी एक ही है। और सुरमा घाटी को देखा जाए तो आप लोगों को असम में मिलेगी ये घाटी, और असम में चाय की बहुत बड़े पैमाने पर इस घाटी में कृषि की जाती, तो पहले नंबर का ही उत्तर आप लोगों को मिल गया। दंडकारण्य छत्तीसगढ़ वाले क्षेत्रों में मिल रहा है। यहाँ पर कहवा कहाँ से उत्पादित कर सकते हैं? तो कहवा बागवानी कृषि के अंतर्गत आता, जहां पर अत्यधिक बारिश होती, ऐसा दंडकारण्य में मिलता नहीं, इसीलिए तो दंडकारण्य कहा जाता है, कांटों का जंगल। गंगा के निचले मैदानों में आप कपास नहीं पाएंगे। कपास के लिए स्पेशली आपको जाना पड़ेगा वर्तमान समय में विदर्भ वाले क्षेत्रों में, जहां पर काली कपासी मृदा आप लोगों को मिलती है, वहां पर कपास की खेती। कपास उत्पादन में वर्तमान में सबसे ज्यादा कपास उत्पादन ध्यान रखिएगा गुजरात एक नंबर पे, दूसरे नंबर पे महाराष्ट्र है। पश्चिम बंगाल में तंबाकू की विस्तृत खेती नहीं की जाती, बल्कि पश्चिम बंगाल में जूट या पटसन बड़े पैमाने पर उत्पादित किया जाता है। तंबाकू का वर्तमान में सबसे बड़ा उत्पादक राज्य गुजरात है, कपास का भी है और तंबाकू का। दूसरे नंबर पे वर्तमान में आंध्र प्रदेश हो गया तंबाकू पे, ध्यान रखेंगे। और राइट आंसर यहां पर पंद्रह के लिए ए ऑप्शन आप लोग चुन लीजिए राइट आंसर। आ जाइए नेक्स्ट की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट सोलह नंबर पे लिखा गया है कि दंड दंडकारण्य की विशेषता है दोमट मिट्टी की, काली मिट्टी की, लाल पीली मिट्टी या फिर लेटेराइट मिट्टी। हम लोग देखें अगर भारत का आप लोग मैप ड्रॉ करें तो उसके हिसाब से इन मिट्टियों को आप लोग सीख पाएंगे, समझ पाएंगे। तब तक आप लोग उत्तर करें, आसान प्रश्न है। तो उम्मीद है कि सभी मेरे भाई एक तरफ से ए आंसर देंगे। आप लोग आंसर जल्दी से करें। हम लोग थोड़ा सा यहां पर नजर डालें तो हम भारत को ऐसे करके भागों में बांटते हैं, थोड़ा सा और बल्कि इधर ही होगा, ज्यादा मैं लेके चला गया और हट भी नहीं पाएगा अभी। मान लें कि यहां से जाएगा लगभग, और यहां पर आप लोगों को दंडकारण्य मिलेगा, है ना। और दंडकारण्य जब यहां पर मिलेगा तो स्वाभाविक सी बात है कि आप कह सकते हैं कि यह भाग पूर्वी और दक्षिणी भाग में स्थित है, पूर्वी और दक्षिणी भाग में स्थित है। और इस भाग में स्थित जो मिट्टी होती है क्या लेटेराइट होगी? तो लेटेराइट मिट्टी का जो विस्तार होता है वो इन रीजन्स में आप लोगों को मिलता है। तो ये रीजन है, यहां पर मिलेगा और यहां पर आप लोगों को मिलेगा। तो लेटेराइट मिट्टी यहां पर मिलेगी और दंडकारण्य है यहां पर। कह रहा है दोमट मिट्टी, काली मिट्टी, काली मिट्टी का सर्वाधिक क्षेत्र आप लोगों को इस रीजन में मिलेगा।
ब्लैक सॉइल का तो काली मिट्टी। और लाल पीली मिट्टी का सर्वाधिक क्षेत्रफल आप लोगों को या क्षेत्र यहां पर मिलेगा जो ये वाला एरिया है। इस आधार पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो लाल व पीली मिट्टी हो जाएगी। लाल मिट्टी सबसे ज्यादा इस रीजन में पाई जाएगी, ध्यान रखेंगे। और राइट आंसर आप लोगों का लाल पीली मिट्टी, वेरी गुड, सभी मेरे भाई एक तरफ से कर भी रहे हैं। मैप के आधार पर चीजों को सीखने की कोशिश करिएगा। आ जाइए सत्रह नंबर का प्रश्न है, ध्यान से देखेंगे आप लोग। माउंट विसुवियस के पग में स्थित व्याख्यात, विख्यात नगर था। नेपल्स, ने, नेपल्स है, पोम्पाई है, रोम है या फिर एथेंस है। ध्यान से आप लोग देख के उत्तर करें। पग मतलब पैर में, पैर कह सकते हैं या फिर दबा हुआ भाग। आप लोगों से पूछा जाता है कि किसके दबे हुए भाग में यह मिलता है। इसमें से माउंट विसुवियस के पग में स्थित प्रख्यात नगर कौन सा है? तो आप लोग देखें कि सन 79 में, सन 79 में विसुवियस का एक बार महाविस्फोट होता है और इस विस्फोट में बहुत ज्यादा मात्रा में राख और झावां निकलकर उड़ता है ऊपर की तरफ। और इटली का एक प्रमुख नगर रहता है, इटली का एक प्रमुख नगर रहता है उस समय, उस नगर पर लगभग 10 मीटर, 10 मीटर ऊंचे राख और झावें से भाग पट जाता है। और वह नगर या क्षेत्र कौन सा है? पोम्पाई नगर है, बिल्कुल सही है, इटली में है। और राइट आंसर आप लोगों का यहां पर क्या हो जाएगा? राइट आंसर यहां पर आप लोगों का पोम्पाई करेक्ट आंसर हो जाएगा। बी ध्यान रखेंगे, पोम्पाई जो वर्तमान समय में ये जो पोम्पाई है इसे, इसके राख को हटाया गया है और इसके दबे हुए जो अवशेष हैं उस अवशेषों को वर्तमान समय में खोल दिया गया है। लोग घूमने देखने या जैसे खंडहर को देखने के लिए लोग जाते हैं उस टाइप से लोग देखने जाते हैं। तो ध्यान रखेंगे जो विसुवियस है उसके वजह से पूरी तरह से पोम्पाई नगर ध्वस्त हो गया था। ऐसे ही मॉर्टेनिक द्वीप जो आइसलैंड में है वहां पर पिलियन तुल्य ज्वालामुखी की वजह से पूरा का पूरा नगर ही बर्बाद हो गया था और लोग पूरे के पूरे जल गए थे, लावा मैग्मा में जल के समाप्त हो गए थे। और राइट आंसर यहां पर आप लोगों का सत्रह नंबर के लिए भी, इटली में विसुवियस में पोम्पाई नगर बर्बाद होता है और आइसलैंड में आप लोग चले जाएंगे तो मार्टेनिक है, ध्यान रखेंगे आप लोग। राइट आंसर सत्रह नंबर के लिए बी ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा, बी ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट होगा। नेक्स्ट की तरफ चलते हैं हम लोग प्रश्न नंबर अट्ठारह की तरफ, ध्यान से देख के उत्तर करें। वायव्य पठार का उदाहरण है मालवा का पठार, लोएस का पठार, पेटागोनिया का पठार या फिर अरब का पठार। वायव्य पठार का उदाहरण है, आसान प्रश्न है। अट्ठारह नंबर के लिए आप लोग उत्तर देंगे, अट्ठारह नंबर के लिए उत्तर देंगे आप लोग। मैं देखूं सबसे पहले किसका उत्तर आता है अट्ठारह नंबर के लिए। अट्ठारह नंबर के लिए आंसर करें आप लोग। सबसे पहले मुझे इंतजार है किसका आंसर आता है। अभी सुधांशु गुप्ता जी का बी है, मिश्रा जी का अट्ठारह के लिए बी सबसे पहले आ रहा है, अट्ठारह के लिए बी वायव्य पठार। वायव्य का मतलब होता है वायु। अब वायु से निर्मित पठार कौन सा है?
निर्मित पठार कौन सा है? स्वाभाविक सी बात है, इसे आप लोग लोएस कहते हैं। लोएस को ध्यान रखेंगे कि यूरोपियन कंट्री में मैक्सिमम जगहों पर लीमन कहा जाता है, जबकि यूएसए और मैक्सिको के क्षेत्रों में चले तो इसे एडोब कहा जाता है। प्रश्न बनता है और राइट आंसर यहाँ पर लोएस हो जाएगा, ध्यान रखेंगे, क्योंकि लोएस जो मैदान होता है वो वायु द्वारा उठाकर जो रेगिस्तान या मरुस्थलों में रेत है उसे ले जाकर कहीं निक्षेपित किया जाता है, उससे पठारों का निर्माण होता है, उसे वायव्य पठार कहा जाता है, जो लोएस मैदान निर्मित करता है। वह स्थान जो भिलाई के लौह इस्पात कारखाने को मैग्नीज सप्लाई करता है, कारगली है, बालोद है, भंडारा है या फिर नंदिनी है। वह स्थान जो भिलाई, भिलाई कहां पर है भाई? तो भिलाई आप लोगों को मिलता है छत्तीसगढ़ में, छत्तीसगढ़। लेकिन प्रश्न क्या है, वह स्थान जो भिलाई के लौह इस्पात कारखाने को मैंगनीज देता है, ऐसा प्रश्न आप लोगों से पूछा गया है। मैंगनीज कौन देता है, प्रश्न का उत्तर दें आप लोग, मैं देखूं कि आप लोग क्या उत्तर देते हैं। मैंगनीज कौन देता है, ऐसा प्रश्न आप लोगों से पूछा गया है। मैंगनीज कौन देता है, मैंगनीज कौन देता है, आप लोग उत्तर करें। 19 नंबर के लिए कुछ लोगों का बी, कुछ लोगों का सी इस तरह से उत्तर आ रहा है, बी और सी इस तरह से उत्तर आ रहा है आप लोगों का। मैग्नीज की बात करें, अगर लौह एस की बात करें तो डल्ली राजहरा है, है ना, झरिया, ये सब कोयला देते हैं, डल्ली राजहरा है ना, झरिया हो गया, बोकारो। लेकिन मैग्नीज के लिए दो प्रमुख क्षेत्र हैं, एक बालाघाट है, दूसरा भंडारा। बालाघाट और भंडारा, और भंडारा दिया गया है सी में, भंडारा दिया गया है सी में। आप लोग ए और बी कर रहे हैं जो गलत है। राइट आंसर यहां पर भंडारा जो महाराष्ट्र में ये देता है। ध्यान रखेंगे, अगर लौह एस भिलाई में लौह इस्पात कारखाना है छत्तीसगढ़ में, ये आप लोग जानते हैं। इस लौह इस्पात के लिए जो कोयला दिया जाता है वो डल्ली राजहरा से, बोकारो से, इन जगहों से दे दिया जाता है। लेकिन मैग्नीज स्पेशली ये बालाघाट और भंडारा से दिया जाता है। और राइट आंसर इस आधार पर 19 नंबर के लिए सी ऑप्शन आप लोगों का क्लियर हो जाएगा। सी ऑप्शन आप लोग करेक्ट करेंगे, ध्यान रखेंगे। राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट की तरफ, प्रश्न नंबर 20 की तरफ। ध्यान से देख के उत्तर करें आप लोग। 20 नंबर में लिखा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी भूकंपीय तरंग पृथ्वी के केंद्र भाग क्रोड से गुजर सकती है? पी एस, पी एस और एस एल। ध्यान रखेंगे, भूकंप से एक प्रश्न से लेकर दो प्रश्न तक निश्चित रूप से आपके परीक्षा में आना ही आना है। ध्यान दें, तब तक आप लोग उत्तर दें। भूकंप का सबसे पहला जो प्रश्न होता है, ये पृथ्वी का धरातल होता है जिस पर हरिओम जी खड़े होते, मैं यहां पर खड़ा कर दूं, और यहां से भूकंपीय लहरें ऊपर की तरफ आती, तो ये प्रारंभ बिंदु है, यहां पर प्रारंभ होता और यहां पर महसूस होता।
महसूस। जहां से प्रारंभ होता है इसे ध्यान रखेंगे फोकस कहा जाता है, और जहां पर महसूस होता है इसे ईपी सेंटर कहा जाता है। ईपी सेंटर, फोकस ईपी सेंटर कहा जाता है। और भूकंप का जो ग्राफ बनाया जाता है उसे, ये भूकंपीय लहरों को सेस्मिक कहा जाता, सेस्मिक वेव कहा जाता, तो सेस्मोग्राफ हो जाता। भूकंपीय लहरों को आप लोग तीन भागों में बांटते, पी, एस और एल के रूप में, जिसमें सबसे विनाशकारी जो होती है वो एल होती, विनाशकारी। ध्यान से देख लें, एक प्रश्न कल आएगा यहां से। और एस को देखा जाए तो ये सेकेंडरी होती है, द्वितीयक नंबर की होती, और इसकी चाल दूसरे नंबर पे होती है, क्रम घटता चला जाता, सबसे ज्यादा चाल इसकी। ये जो तरंग होती, ध्यान रखेंगे, ये ध्वनि तरंगों के समान होती, जिसे आप लोग अनुदैर्ध्य तरंग कहते हैं। और ये जो होती है ये अनुप्रस्थ तरंगों के समान होती। इस वजह से अनुदैर्ध्य तरंगे ऐसे चलती हैं, ऐसे चलती हैं, ध्यान रखेंगे, ऐसे चलेंगी, जिससे हमारे भूमियों में संकुचन और फैलाव होता, संकुचन एवं फैलाव होता। जबकि ये जो तरंगे होती हैं इन्हें देखा जाए तो ये ऐसे चलती है, इस वजह से इनमें उभार एवं गर्त होता है, उभार गर्त का निर्माण होता है, ध्यान रखेंगे। और जो पी प्रकार की तरंगे हैं ये तीनों माध्यम में चलेगी। माध्यम मतलब बोले तो ठोस, द्रव और गैस, तीनों माध्यमों में। एस को देखा जाए तो ये सिर्फ और सिर्फ ठोस में चलती है, और एल को देखा जाए तो ये ठोस और द्रव में चलती है। इस आधार पर हम लोग देखें, केंद्र की बात किया जा रहा है, हमारे वैज्ञानिक मानते हैं कि पृथ्वी का केंद्र द्रवित रूप में है। इस आधार में हम लोग देखें कि जो भूकंपीय लहरें चल पाती है उसमें से पी आप लोगों की ऐसी तरंग होती है जो तीनों माध्यमों में चलने की वजह से ये केंद्र से होकर भी गुजरेगी। इस आधार पर 20 नंबर के लिए राइट आंसर आप लोगों का पी हो जाएगा। ध्यान रखेंगे जो पी तरंगे हैं ये प्रारंभ में अगर इस भाग को लेके ऐसे ऐसे दिया जाए और ऐसे दिया जाए केंद्र से, तो 105 इधर ले लें और 145 आप लोग इधर। ये जो बीच वाला भाग है इसे भूकंपीय छाया क्षेत्र कहते हैं। इसमें ना पी ना एस ना एल कोई भी तरंग नहीं दिखाई देती 105 से लेकर 145 के बीच में। तो 20 नंबर के लिए राइट आंसर आप लोगों का क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन आप लोग क्लियर कर लीजिए। क्या कंफ्यूजन है भाई? चलिए, हाँ, 105 से 145 वेरी गुड, छाया क्षेत्र हो जाता है। चलिए आगे चलते हैं हम लोग नेक्स्ट की तरफ, और अगला प्रश्न आप लोगों का 21 नंबर आप लोगों के सामने, 21 नंबर आप लोगों के सामने, ध्यान से देख के उत्तर करेंगे आप लोग। लिखा गया है कि जॉर्डन नदी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। लिखा गया है कि यह एक दरार तल के नीचे रिफ्ट वैली में बहती है।
यह समुद्र तल के नीचे बहती है, यह भूमध्य सागर में गिरती है, यह गैलीली के सागर से होकर बहती है। कमेंट करें आप लोग, गैलीली सागर को आप लोग गलीली भी देखेंगे या गलील सागर भी देखेंगे, आप लोगों को मिलेगा, गलील सागर भी इसे कहा जाता है। तो आप लोग देख के उत्तर करें। क्या है रिहेश का है भाई, 1960 होगा। चलिए, जॉर्डन नदी के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है, ऐसा आप लोगों से प्रश्न पूछा गया है। तो यहां पर राइट आंसर आप लोगों का मैक्सिमम का सी आ रहा है, एक, दो और चार, जो बिल्कुल सही भी है। ध्यान रखेंगे आप लोग कि जो जॉर्डन नदी है ये लगभग दो सौ इक्यावन किलोमीटर लंबी है, दो सौ इक्यावन किलोमीटर लंबी है, ध्यान रखेंगे दो सौ इक्यावन किलोमीटर लंबी है। और यह नदी कहां पर गिरती है, तो इस से निकलकर ये गिरती कहां पर है, ये भी प्रश्न आप लोगों से बनता है कि ये कहां पर गिरती है। तो ये जो जॉर्डन नदी है ये मृत सागर में जाकर गिर जाती है, मृत सागर में गिरती है। और इसी के बीच में गलील सागर भी आता है, तो गलील सागर से होकर बहती है। स्पेशली गलील, गलील सागर आप लोगों को इजराइल में मिलता, इजराइल में मिलता। और इस आधार पर राइट आंसर आप लोगों का क्या हो जाएगा, आ, एक दो चार हो जाएगा। ये भूमध्य सागर में नहीं गिरती, ये मृत सागर में गिरती, ध्यान रखेंगे। जो मृत सागर है इसी को आप लोग मृत सागर वाली जो भ्रंश घाटी है इसे अगर आप लोग देखें तो दुनिया के सबसे लंबी भ्रंश घाटियों में से एक है। और राइट आंसर यहां पर आप लोगों का क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा। जॉर्डन नदी घाटी जॉर्डन रिफ्ट में बहती है, ध्यान रखेंगे आप लोग, रिफ्ट वैली है ये, दरार में बहने वाली एक नदी है। आगे चलते हम लोग नेक्स्ट की तरफ बाईस नंबर पे। बाईस नंबर में लिखा गया कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है। गंगा नदी गंगोत्री हिमनद से निकलती है, इसका नाम विष्णु प्रयाग से पड़ता है, सबसे ऊपरी मार्ग में इसका नाम अलकनंदा है। गंगोत्री हिमनद ट्रांस हिमालय प्रदेश में पड़ता है। कह रहा है कि एक दो तीन सही है, एक तीन चार सही है, केवल एक सही है, तीन और चार सही है। गंगा के बारे में इसमें से कौन सा कथन सही है, आप लोगों से प्रश्न पूछा गया। प्रश्न नंबर बाईस के लिए उत्तर दीजिए। एक बार आप लोग कमेंट करिए, मैं देखूं, एक बार आप लोग कमेंट करें।
कमेंट करिए इस प्रश्न के लिए, प्रश्न नंबर 22 के लिए। बी वालों की संख्या सबसे ज्यादा है, ए वालों की संख्या है, कुछ लोग बी कर रहे हैं। ध्यान दें कि गंगा नदी गंगोत्री हिमनद से निकलती है, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। गंगोत्री हिमनद के गोमुख स्थान से, गोमुख नामक स्थान से निकलती। एक पॉइंट तो पक्का सही है, मतलब ये गलत हो गया। इसका गंगा नाम विष्णु प्रयाग से पड़ता है, जो बिल्कुल गलत है। इसका देवप्रयाग से नाम पड़ता है, जहां पर इससे भागीरथी से अलकनंदा मिलती है वहां पर। इसका ऊपरी भाग अलकनंदा नहीं बल्कि इसका ऊपरी भाग भागीरथी पड़ता है, और यही भागीरथी अलकनंदा से मिलती है देवप्रयाग के पास, तब इसका नाम गंगा पड़ता है। और ये ट्रांस हिमालय से नहीं बल्कि बृहद हिमालय से निकलती है, इसलिए केवल एक सही होगा। सी ऑप्शन आप लोग यहां पर करेक्ट कर लीजिए। अगर गंगा के बारे में आप लोग इतना गलती करेंगे तो कैसे काम बनेगा, इसीलिए गंगा में कितना आप उलझ सकते हैं, इसलिए मैं प्रश्न लेके आया। गंगा से प्रश्न बनना ही बनना है, ध्यान से आप लोग गंगा देख लीजिएगा। गंगा मुख्य भागीरथी होती और अलकनंदा, कल मैं चर्चा भी किया था, अलकनंदा और भागीरथी दोनों देवप्रयाग में मिल जाती, फिर गंगा इसका नाम पड़ता है। मैं कल चर्चा किया था विद फिगर, आप लोगों को हर एक पॉइंट सिखाया था। चलिए आगे चलते, अभी भी आठ प्रश्न हैं, अब सात प्रश्न शेष बचे हैं आप लोगों के लिए। अफ्रीका में जायरे से यूरोप में नॉर्वे तक जाते समय जलवायु का कौन सा क्रम पाया जाता है? दिए गए कोट से सही उत्तर भूमध्य रेखीय, भूमध्य सागरीय, मरुस्थल, पश्चिमी यूरोपीय। अगर आप लोगों को जलवायु अच्छे से समझ में आया होगा तभी आप कर पाएंगे। अगर आप लोग इस टाइप से पृथ्वी को बना दें, ये इक्वेटर लाइन होती और इससे 10 अंश उत्तर 10 अंश दक्षिण के बीच में भूमध्य रेखीय जलवायु, फिर हम लोग इसे 30 अंश तक तीन भागों में बांटते हैं, फिर 30 अंश तक तीन भागों में, फिर सॉरी पैंतालीस अंश तक 30 भागों में, फिर इसे हम लोग 60 अंश तक तीन भागों में, फिर टुंड्रा, फिर टैगा, फिर इसके बाद ध्रुवी। यही हम लोगों का है। तो सबसे पहले अगर हम लोग देखें तो आप लोगों के सामने लिखा गया है जायरे, जायरे यहां पर पड़ेगा और नॉर्वे को हम लोग देखें तो नॉर्वे आप लोगों को यहां पर मिलेगा। अब सबसे पहले जो जलवायु पड़ेगी वो भूमध्य रेखीय पड़ेगी, मतलब एक नंबर सबसे पहले पड़ेगा, तो या तो आप लोगों का ए होगा या तो फिर बी होगा। इसके बाद हम ऊपर चलें तो जस्ट ऊपर यहां पर आप लोगों को मिल जाएगा मरुस्थली जलवायु, बोले तो तीन हो जाएगा, इस आधार पर बी हो जाएगा। इसके ऊपर आप लोग चलें तो पश्चिमी यूरोपीय जलवायु आप लोगों को मिल जाए, सॉरी भूमध्य सागरी मिल जाएगी यहां पर।
फिर पश्चिमी यूरोपीय यहां पर मिल जाएगी। इस आधार पर राइट आंसर आप लोगों का क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। 23 नंबर के लिए बी हो जाएगा। बिल्कुल कॉन्सेप्ट पर आधारित था, बस ध्यान से आप लोग देखते तो उत्तर आप लोगों को मिल जाता। आगे चलते हैं नेक्स्ट की तरफ, प्रश्न नंबर 24 की तरफ ध्यान से देख के उत्तर करें। निम्नांकित कथनों पर ध्यान दीजिए तथा दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए अश्व अक्षांश वायु अपसरण के क्षेत्र हैं, सॉरी कथन ए अश्व अक्षांश वायु अपसरण के क्षेत्र क्षेत्र है और कारण आर कह रहा है कि पृथ्वी का केंद्रापसारी बल अयन रेखाओं के सर्वाधिक समीप होता है। कह रहा है कि ए आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या है, ए आर आर दोनों सही है परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं है, ए आर सही है परंतु ए सही है परंतु आर गलत है, ए सही है परंतु आर सही है, ए गलत है परंतु आर सही है। 24 नंबर के लिए आप लोग उत्तर दीजिए, मैं देखूं कि आप लोग क्या उत्तर करते हैं 24 के लिए। 24 के लिए आप लोग उत्तर दीजिए, मैं देखूं कि आप लोग क्या उत्तर देते हैं 24 में। 24 में गणेश चौरसिया जी का बी है, अशोक जी का बी है, बी वालों की संख्या एक तरफ से बिल्कुल लाइन लगा के आ रही है, ध्यान थोड़ा दें। निम्नांकित कथनों पर ध्यान देना है आप लोगों को। अश्वच्छांश वायु अपसरण के क्षेत्र हैं, बिल्कुल सही है, अपसरण का ही क्षेत्र है। कह रहा कि पृथ्वी के जो केंद्र अपसारी बल है वो अयन रेखाओं पर सर्वाधिक लगता है, जो गलत है। सर्वाधिक ध्रुवों पर होता और सबसे कम विषुवत रेखा पर होता। इस आधार पर ए सही है और आर गलत है और सी ऑप्शन यहां पर करेक्ट है। और एक आध लोगों को छोड़ दिया जाए, प्रेमचंद को या रवि प्रकाश है उनको छोड़ दिया जाए तो सब लोग गलत किए इस प्रश्न का उत्तर, और राइट आंसर यहां पर आप लोगों का सी हो जाएगा। ध्यान रखेंगे सबसे अधिक ध्रुवों पर और सबसे कम विषुवत रेखा पर होता है और 24 नंबर के लिए राइट आंसर सी हो जाएगा। 25 नंबर में आ जाइए। लिखा गया है कि निम्नांकित में से कौन सी धारा जिसकी उत्पत्ति अत्यधिक गहराइयों से जल के उद्दोलन से होती है विषुवत रेखा की ओर प्रवाहित होती है? लेब्राडोर धारा, अगुलहास धारा, बेंगुएला धारा या फिर क्यूरेसियो धारा। कमेंट करें इस प्रश्न के लिए 25 के लिए। मैं देखना चाह रहा हूं कि आप लोग क्या उत्तर करते हैं। पांच प्रश्न अभी भी शेष आप लोगों के लिए बचे हुए हैं। कमेंट करें इस प्रश्न के लिए। लिखा गया है कि निम्नांकित में से कौन सी धारा जिसकी उत्पत्ति अत्यंत गहराइयों से जल के उद्वेलन से होती है वो कौन सी हो जाएगी? तो लेब्राडोर बिल्कुल छिछले भागों से ठंडी जलधारा है जो ठंडे भागों से छिछले भागों से निकल कर आती है, लेब्राडोर सागर, बैफिन खाड़ी, गलत हो जाएगा। अगुलहास को देखा जाए तो ये आप लोगों के जो मेडागास्कर है और मोजाम्बिक है उसके बीच से निकल के आता है, गलत हो जाएगा। क्यूरिशियो गलत हो जाएगा। राइट आंसर यहाँ पर बेंगुएला हो जाएगा। ध्यान रखेंगे जो बेंगुएला धारा है ये काफी गहराई से होकर गुजरती है और 25 नंबर के लिए राइट आंसर आप लोगों का क्या हो जाएगा, बेंगुएला हो जाएगा। सी ऑप्शन आप लोग करेक्ट करेंगे। चलिए यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा।
नेक्स्ट 26 के तरफ हम लोग चलते हैं, ध्यान से देखेंगे आप लोग। 26 में लिखा गया है कि निम्नांकित कथनों का अध्ययन कीजिए तथा नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करके सही उत्तर दीजिए। अब कथन ए में लिखा गया है कि पृथ्वी के वायुमंडल में उष्मा एवं जलवाष्प की अधिक संचयन की आ, संचयन ग्रीन हाउस प्रभाव है। फिर से देखें, पृथ्वी के वायुमंडल में उष्मा एवं जलवाष्प का अधिकाधिक संचयन ग्रीन हाउस प्रभाव है। कह रहा है कि पृथ्वी का जो वायुमंडल है उसमें अगर उष्मा बढ़ जाता है, जलवाष्प बढ़ जाता है, तो उससे हम कहते हैं कि ग्रीन हाउस इफेक्ट है, प्रभाव है। कारण कह रहा है कि वायुमंडल में सौर ऊर्जा की बढ़ी हुई धारणशीलता हाल में वायु प्रदूषण के बढ़ने से हुई है। कह रहा है कि वायुमंडल में जो सौर ऊर्जा है ये वायु प्रदूषण होने के वजह से या ग्रीन हाउस प्रभाव होने के वजह से ही गर्मी बढ़ गया है। क्या ये सही है? बिल्कुल सही है। और 26 के लिए राइट आंसर आप लोगों का ए हो जाएगा, करेक्ट आंसर। ध्यान से देखें, क्लियर हो जाएगा आप लोगों का। कह रहा है कि पृथ्वी के वायुमंडल में उष्मा बढ़ रही है और जलवाष्प की मात्रा भी ग्रीन हाउस गैसों के अंतर्गत होता है, इसे ग्रीन हाउस प्रभाव कहते हैं, बिल्कुल सही है। और सूर्य से आने वाली लघु तरंगे पृथ्वी को भेदते हुए नीचे की तरफ आ जाते, पार्थिव विकिरण के रूप में जब ये बाहर निकलने की कोशिश करता तो ग्रीन हाउस इफेक्ट इसे प्रभावित करके घेर लेता, जिस वजह से हमारे पृथ्वी का निरंतर तापमान बढ़ रहा है, जिसे हम लोग ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं या वैश्विक तापन कहते हैं। इस आधार पर आप लोगों का कथन कारण दोनों सही है और सही व्याख्या है। 26 नंबर के लिए ए ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट और मैक्सिमम मेरे भाई एक तरफ से सही कर रहे हैं। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट की तरफ, प्रश्न नंबर 27, ध्यान से देखेंगे, उत्तर करेंगे। लिखा गया है कि निम्नांकित में से कौन सी आदिम जनजाति शिकार हेतु ब्लो पाइप का प्रयोग करती है? ब्लो पाइप का प्रयोग करती, बुशमैन करती, एस्किमो करती, पिग्मी करती या फिर हॉटेनटॉट करती। ध्यान से देखें, आपके सामने लिखा गया है कि ब्लो पाइप का उपयोग कौन करती है। शिकार करने के लिए एक हथियार है, एक हथियार है ये, और इस हथियार का उपयोग कौन करती है जनजाति, आप लोगों से प्रश्न पूछा गया। लंबा सा ऐसे पाइप होता और इसमें ये लोग एक कमान लगा देते हैं, बिल्कुल लोहे की नुकीली कमान लगा देते हैं, इसके अंदर डाल देते हैं, बहुत तेज इसमें नुकीली होती, और यहां से अपने मुंह पे लगा के फेफड़े में खूब ज्यादा शक्ति बना के तेजी से फूंकते हैं और लगभग 700 किलोमीटर की स्पीड से कभी-कभी ये भागता है, इतना तेजी, आप सोच सकते हैं सुपरसोनिक की तरह ये भाग रहा है, कितना तेजी से भाग रहा है। इतना तेजी से भाग के जाके जिस भी शिकार करना होता है, मान लीजिए ये कोई शिकार है, उस पर जाके इतना तेजी से लगता है कि वो कुछ सोच ना पाए और उस पर लग जाता है। लाठी की तरफ बड़ा सा होता है, तेजी से लगा के फूंकते हैं और जाके खट से उसको लग जाता। और ये काम पिग्मी जनजाति का है और राइट आंसर यहाँ पर आप लोगों का सी हो जाएगा। जो बुशमैन एस्किमो है, ध्यान रखेंगे, ये इसी प्रकार का हथियार लेते हैं, लेकिन इनका भाला होता है।
कोचनी नुमा भाला होता ऐसे, और इनके इस हथियार को जो एस्किमो है इनके इस हथियार को हारपून कहा जाता है। तो हारपून हथियार का उपयोग कौन करता है? एस्किमो। पिग्मी किसका उपयोग करते हैं? तो ब्लो पाइप का करते हैं या फिर ब्लो गन भी कहा जाता है इसको, ब्लो गन भी कहा जाता है इसको, ब्लो गन या फिर ब्लो पाइप के आ, मदद से ये आ, तेजी से मारते हैं और कोई भी जानवर का शिकार कर सकते हैं। राइट आंसर इस आधार पर आप लोगों का क्या हो जाएगा? पिग्मी हो जाएगा। ब्लो गन ध्यान रखेंगे, पिग्मी उपयोग करते हैं, ब्लो पाइप या ब्लो, ब्लो गन। 28 में आ जाइए। पेरिनीज पर्वत अंतरराष्ट्रीय सीमा बनाता है फ्रांस और जर्मनी के बीच, फ्रांस और स्पेन के बीच, स्पेन और पुर्तगाल के बीच या अल्जीरिया और मोरक्को के बीच। पेरिनीज अंतरराष्ट्रीय सीमा किसके बीच बनाता है? ध्यान से आप लोग उत्तर करें, ध्यान से आप लोग उत्तर करिएगा। एक आप लोगों का नॉर्वे और स्वीडन के बीच में जोलेन पर्वत है, ध्यान रखेंगे, बहुत पूछा जाता है। और दूसरा आप लोगों से पूछा जाता है पेरिनीज। पेरिनीज फ्रांस और स्पेन के बीच में पड़ता है और राइट आंसर आप लोगों का यहां पर बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ध्यान रखेंगे, यहां पर ट्रिक आप लोग याद रखेंगे। जोनाडन, एक है जोनाडन और दूसरा है पीपेन फ्रांस, पीपेन फ्रांस, पीपेन फ्रांस और जोनाडन। जो से जोलेन पर्वत नॉर्वे और स्वीडन के बीच है, डन स्वीडन। जोलेन पर्वत कहां पर है? तो जोलेन पर्वत नॉर्वे और स्वीडन के बीच में है। पीपेन फ्रांस, यहां पर पिरेनीज पर्वत पेन स्पेन और फ्रांस के बीच, स्पेन और फ्रांस के बीच है। और 28 नंबर के लिए राइट आंसर आप लोगों का क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ध्यान से आप लोग ट्रिक याद रखिएगा, जोनाडन पीपेन फ्रांस, नहीं तो आगे चल के कंफ्यूजन बन जाता है। प्रश्न नंबर 29 में चलते हैं। लिखा गया कि निम्नांकित कथनों पर विचार कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट के जो दिया गया उससे आप लोग इसका उपयोग करके उत्तर बता सकते हैं। प्रायद्वीपीय भारत की केवल दो प्रमुख नदियां नर्मदा और ताप्ती अरब सागर में गिरती हैं। ये नदियां भ्रंश प्रेरित हैं। ए और आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या करता, ए और आर दोनों सही है परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता, ए सही है परंतु आर गलत है, ए गलत है परंतु आर सही। कह रहा है कि प्रायद्वीपीय भारत की दो प्रमुख नदियां, दो प्रमुख नदियां ताप्ती और नर्मदा अरब सागर में गिरती हैं, बिल्कुल सही है। और ये इसलिए गिरती हैं क्योंकि ये भ्रंश में बहती हैं, इसलिए ये भी सही है। और सही व्याख्या अगर भ्रंश में बह के नहीं जाती तो सभी प्रमुख नदियां जितनी हैं वो सभी के सभी पश्चिम से निकलकर पूरब बंगाल के खाड़ी में गिरती, लेकिन इतनी विशाल और बड़ी नदियां होने के बावजूद भ्रंश में जो बहती हैं इसके कारण ही ये जाके कहां पर गिरती हैं, अरब सागर खंबात के खाड़ी में। इस आधार पर राइट आंसर आप लोगों का क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा।
राइट आंसर 29 नंबर के लिए ए हो जाएगा और मैक्सिमम मेरे भाई एक तरफ से दे रहे हैं। देखिए नर्मदा और ताप्ती से मैक्सिमम टाइम आपके परीक्षाओं में प्रश्न बने हैं, गंभीरता से आप लोग लीजिएगा, वैसे नहीं लगता कि आप लोग ये सब प्रश्न गलत भी करेंगे। लास्ट प्रश्न 30 नंबर आप लोगों के सामने, जब ग्रीनविच में मध्याह्न है, एक जगह का स्थानीय समय 5 बजे साय है, निम्नांकित में से वह कौन सा यामोत्तर है जिस पर उपयुक्त जगह अवस्थित है? कौन सा जगह होगा? देखिए सवाल से एक प्रश्न आप लोगों की परीक्षाओं में 100% है कि पूछेगा ही पूछेगा, हर साल का रिकॉर्ड रहा है। तो सवाल अगर जब भी पूछेगा तो आप लोग सीधा सा एक काम करिएगा, एक गोला बनाइएगा, ध्यान से देखिए, और गोले को चार भागों में आप बांट दीजिएगा, गोले को चार भागों में बांट दीजिए। ये आपका होता है शून्य अंश देशांतर, ये होता है 180 अंश देशांतर, ये आपका होता है 90 अंश वेस्ट, सॉरी ईस्ट, और ये आपका 90 अंश होता है वेस्ट। अब प्रश्न देखिएगा क्या पूछ रहा है, इसमें 90, इसमें 90, 90, 90, 90, 80 मतलब 180, फिर 90, 90, 180, कुल 360 होते हैं देशांतर, आप लोग जानते हैं। और 6-6 घंटे का होता है, 6 घंटे का ये, 6 घंटे का ये, 6 घंटे का ये, 6 घंटे, 6 6 12, 6 18, 6 24, मतलब 1 2 3 4 5 लाइन आपको खींचना पड़ेगा। तो यहां पर हम लोग देखें, ये 15 अंश, ये 30 अंश, ये 45 अंश, ये 60 अंश और ये 75 अंश, ये 90 अंश होता है। अब जैसा प्रश्न वैसा उत्तर करिएगा। इधर के तरफ पूछेगा तो 1 2 3 4 5 कर लीजिए, ये भी 15, 30, 45, 60, 75। ये पूर्वी है, सब में ई शब्द लगेगा, और इधर वाले में डब्लू है, सब में डब्लू लगेगा। ये पश्चिमी है, ये पूर्वी। प्रश्न क्या है, जब ग्रीनविच में मध्याह्न है, ग्रीनविच बोले तो ये है ग्रीनविच जो इंग्लैंड से गुजरता, जहां से समय का निर्धारण किया जाता। ध्यान रखेंगे 180 अंश को आइडियल इंटरनेशनल डेट लाइन, मतलब तिथि का निर्धारण यहां से किया जाता, तिथि का, जबकि समय का निर्धारण यहां से किया जाता टाइम का, क्योंकि इसे आप लोग कहते हैं, इस वाले भाग को जीएमटी कहते हैं, ग्रीनविच मीन टाइम। ये टाइम है, ये डेट है। अब देखिए टाइम पूछा गया है, तो ग्रीनविच जो है ये है जहां से समय निर्धारित करते एक जगह जहां का स्थानीय समय शाम का 5 बजा है। यहां पर समय क्या है, तो यहां पर कह रहा है कि मध्याह्न है, मध्याह्न बोले तो दोपहर का 12, या इसे हम लोग कह दे पीएम हो रहा है। अगर इधर के तरफ हम जाएंगे तो शाम बजेगा और 5 बजे साय कह रहा है, तो इधर जाएंगे तो 5। अब देखिए यहां पर 12 बजा है तो यहां पर कितना बजेगा, 1, यहां पर 2, यहां पर 3, यहां पर 4, यहां पर 5, मतलब 75 अंश पे 5 बजेगा, 75 अंश पूर्वी पे 5 बजेगा। और राइट आंसर आप लोग क्या उठा, उठा के करेंगे, 75 अंश पूर्वी कर लेंगे आप लोग। राइट आंसर यहां पर ए ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट। इस टाइप का जब प्रश्न आएगा ध्यान देना है, बस इस फ्रेमिंग को आप लोगों को बनाना है।
जैसे आपसे प्रश्न पूछता, प्रश्न पूछा है तो सिंपल साइज से आप लोग लगा लीजिए, बिल्कुल भी मैथ नहीं आती तब भी कर पाएंगे। भाई पंद्रह का पहाड़ा किसको नहीं आता, सबको आएगा, तो आप रख लीजिए। पचहत्तर तक आप लोग नब्बे तक लेके जाइए। अगर कह रहा है कि ग्रीनविच से समय आगे की तरफ बढ़ा रहा है तो इधर जाइए, ग्रीनविच से पहले की तरफ जा रहा है तो इधर की तरफ बढ़िए, है ना। अगर आपसे कह देता कि पचहत्तर अंश पर क्या समय बचेगा तब भी पांच बजा देते। कैसे, यहां पर बारह बजेगा तो यहाँ एक दो तीन चार, पचहत्तर पे क्या बजेगा, पांच बजेगा। या फिर आप लोगों से पांच बजा रहा है तो एक एक घंटा पर पंद्रह अंश होता है, तो एक एक घंटे पे पंद्रह अंश बढ़ाते चल चलिए और आप लोगों का उत्तर आ जाएगा। तो कैसा लगा सेशन एक बार आप लोग कमेंट करें। यही तरीका आप लोग अपनाइएगा, सवाल आपके परीक्षाओं में जरूर आएगा। आप लोगों को मैं बता दूं कि इस पीडीएफ को प्राप्त करने के लिए आप जाएंगे अपने टेलीग्राम पे। इस पीडीएफ को प्राप्त करने के लिए आप जाएंगे अपने टेलीग्राम पे और टेलीग्राम पे जाके लिखेंगे आप लोग Exam तरकश इंडिया, Exam तरकश इंडिया, और फिर इसे ज्वाइन कर लेंगे। geography की नोट्स या पढ़ाई लिखाई से संबंधित कोई समस्या के लिए nine five five nine five seven four seven one zero पे आप कॉल कर सकते हैं। geography की बेहतरीन क्लास एप्लीकेशन पर देखने के लिए आप गूगल प्ले स्टोर पर जाएंगे और वहां जाके लिखेंगे Exam तरकश, और Exam तरकश को आप लोग डाउनलोड कर लेंगे और डाउनलोड करने के बाद उसे रजिस्टर कर लेंगे। वर्तमान समय में महाशिवरात्रि के उपलक्ष्य में 50% ऑफ दिया जा रहा है सभी क्लासेस पे, तो सीमित समय के लिए है, इसलिए इसका भी आप लोग लाभ उठा सकते हैं। 50% मिनिमम से मिनिमम कास्ट, उसके बाद भी 50% दिया जा रहा है, तो इसका लाभ आप लोग उठा सकते हैं। कल कई मेरे भाइयों का पीजीटी का Exam है केवीएस के लिए स्पेशली, तो आप लोग बिल्कुल Exam में पेशेंस बनाइएगा, धैर्य बनाइएगा। आप लोगों ने बहुत पढ़ रखा है geography में स्पेशली, बहुत बेहतर आप लोग करेंगे। जितना आप लोगों को पढ़ाया गया बहुत ज्यादा है, पूरा सिलेबस आप लोगों का कंप्लीट, बस धैर्य बनाइएगा और आराम से सभी प्रश्नों का आप लोग उत्तर दीजिएगा। आप लोगों के साथ मेरा प्यार, मेरा विश्वास और आप लोगों का विश्वास सब लोग एक साथ जुड़ा हुआ है और आप लोग बहुत बेहतर करेंगे, यही मेरी कामना है आप लोगों के लिए। और शुभकामनाएं भी हैं कि आप लोग बहुत बेहतर करें, अच्छा करके आएं, और हमें भी बेसब्री से इंतजार रहेगा। और Exam से कुछ प्रश्नों को आप लोग जरूर याद करके आएंगे, लिख के आएंगे कि आप बता पाएं कि कैसे प्रश्न हमारी परीक्षाओं में पूछे गए, हम लोग उसको साझा करेंगे और हम लोग उसके बारे में चर्चा भी करेंगे। और जब प्रश्न आप लोगों को मिल जाएगा, जितना याद रहेगा, इस नंबर पे व्हाट्सएप भी है, तो आप प्रश्न लिख के और व्हाट्सएप कर सकते हैं। अगर इतना काम करेंगे तो काफ़ी मदद होगी हमारे सभी भाइयों के लिए कि हम जांच पाएंगे कि कितना बेहतर हम लोग कर पा रहे हैं। तो इस नंबर पे आप व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, जो भी प्रश्न आप लोगों को मिलेगा।
आज के लिए बस यहीं तक, और अभी एप्लीकेशन पर मिलते हैं हम मानव भूगोल के साथ। और कल क्लास क्या किया जाए, एक बार आप लोग कमेंट करें कि क्या कोपिन की जलवायु कल पढ़ाई जाए, कितने लोग जा रहे हैं Exam देने और कितने बजे से Exam है। चलिए बिल्कुल, अब यहीं पर हम क्लास को स्टॉप कर देते हैं। एक बार आप लोग, अ, जरूर कमेंट कर दीजिएगा जाके कि कल कितने लोग पेपर देने जा रहे हैं। सबको बेस्ट ऑफ लक मेरी तरफ से भी। और कल की क्लास क्या किया जाए, स्थगित किया जाए या क्लास पढ़ाई जाए, ज़्यादा संख्या है या फिर बहुत कम संख्या होगी तो फिर आके शाम को आप लोग पढ़ लीजिएगा। चलिए, हरिओम जी लिख रहे हैं कल स्टॉप। अनम खान तीन बजे से है, तीन बजे से है, तीन बजे से है, फिर तो क्लास हो जाएगी। तीन बजे से पेपर है तो सुबह क्लास हो जाएगी। और कोपिन बड़ा महत्वपूर्ण चैप्टर भी है, हो सकता है कोपिन से आपके प्रश्न भी पूछ लिए जाए, आप लोग देख लीजिएगा। एक घंटे की क्लास रहेगी, कल क्लास चलेगी, ठीक है, ओके डन। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। निस्वार्थ भूल गया, सही है, ये मेरा दिमाग है, ये कोटेशन है, लेकिन याद आ जाएगा। निस्वार्थ भाव से ज्ञान, यही Exam तरकश की पहचान। हर हर महादेव, जय हिंद, धन्यवाद।